Ram Ram. Omega 3 नाम तुम लोगों ने सुना होगा, Omega 3 ओमेगा 6। हम यहाँ पे आज बात कर रहे हैं Omega 3 के बारे में। Omega 3 है क्या? Omega 3 है पॉली अनसैचुरेटेड जो फैट होते हैं, फैटी एसिड्स होते हैं, उनका एक ग्रुप होता है, ठीक है। अब इसको हम हिंदी में समझाते हैं, तो मैं थोड़ा सा साइंटिफिक चीज़ें बता रहे थे बस। Omega 3 का जो बेस्ट Omega 3 होंगे उनके लिंक हम डिस्क्रिप्शन में छोड़ देंगे, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो अगर लेना हो तो। Omega 3 एक वन ऑफ द बेस्ट आपके पास एक जो कैप्सूल होता है या फिर हम कहें एक फैटी एसिड का फॉर्म होता है जो बॉडी की ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब Omega 3 करता क्या काम है, सबसे बेसिक चीज़ अगर तुम्हें हम बताएं, ब्रेन आइज मतलब ब्रेन फंक्शन और रेटिनास के लिए। तुम्हारी जो आंखों का रेटिना है और ब्रेन की जो ग्रोथ है, फंक्शनिंग है, कॉग्निटिव एबिलिटी है, इन सबको फंक्शन करने के लिए बहुत बेहतर तरीके से चलाने के लिए Omega 3 बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब इसका थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हैं, ठीक है। देखो Omega 3 के तीन कंपोनेंट होते हैं, अलग अलग ग्रुप होते हैं, लेकिन दो इसमें जो होते हैं वो तुम्हें बहुत ज़रूरी हैं, जो चाहिए ही चाहिए, EPA, DHA। और ये हर एक जो भी सप्लीमेंट आप Omega 3 का लोगे सब में मिल जाएगा लगभग लगभग, ठीक है। अब Omega 3 के पहले हम कुछ चीज़ों के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम डायरेक्ट चलेंगे सोर्सेज के ऊपर। अगर आप सप्लीमेंट नहीं करना चाहते हो तो सोर्स क्या हो सकते हैं हमारे, ठीक है। Omega 3 एक तरीके का जादू है, समझ लो मेरी बात कि मतलब बहुत चमत्कारिक फ़ायदे हैं इसके। सबसे पहला ये है कि अगर Omega 3 आपकी बॉडी पे सही है, लेवल सही है, अगर कंज्यूम कर रहे हो तो Omega 3 की वजह से आपकी आंखों की रोशनी बहुत बेटर हो सकती है, या फिर हम कहें रेटिना बहुत अच्छे से रिकवर हो सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला है आपकी आंखों के लिए। दूसरा है ब्रेन की ग्रोथ के लिए। अगर कभी भी ऐसा लगता है कुछ पढ़ने में समझने में समय लग रहा है, कुछ चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं, देर से समझ में आ रही हैं, छोटी मोटी दिक्कतें हैं लेकिन ये काफ़ी दिक्कत देती हैं, तो अगर इस तरीके का कुछ भी तुम्हें समझ में आ रहा है, तुम्हें लग रहा है कि ये प्रॉब्लम हो रही है तुम्हें, तो Omega 3 तुम्हारे लिए है। फिर तुम्हारी बौद्धिक क्षमता, जो दिमाग का विकास करना है वो उसी से होगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें, बहुत से लोगों को सुसाइडल थॉट आते हैं कि उनको मतलब कभी सुसाइड करने का मन होता है किसी तरीके से, उनके अंदर Omega 3 की कमी है। ये चीज़ समझो, ये सिर्फ आपका जो मतलब दिमाग है वही नहीं काम कर रहा है, यहाँ पे हमारी जो फिजिकल है, मेंटल है, दोनों हेल्थ गड़बड़ हो रही है, तब जाके हमें सुसाइड का अटैम्प्ट करने का मन होता है। तो जिनको भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है उनको दो चीज़ें देना चालू कर दो, Omega 3 और विटामिन बी ट्वेल्व। यकीन मानो ये थॉट्स आने बंद हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो Omega 3 है, ये हार्ट, जो हार्ट में ब्लड फ्लो होना है बेहतर तरीके से, लीवर के लिए, आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं उनके लिए one of the most potent, एक मतलब बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी सप्लीमेंट है। प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम वहाँ आती है कि Omega 3 जो होता है वो हमारी डाइट में थोड़ा सा कम होता है, ठीक है, क्योंकि जो एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट होते हैं या फिर हम ये कहें कि जो आप देखते हो काई, ठीक है, जो काई होती है जमाई जाती है, अलग से बनाई जाती है, जो उसमें होता है, तो उसको जब खा लेते हैं, जो मतलब पानी वाले जीव होते हैं वो खा लेते हैं, तो वो जीव जब आदमी खाता है तब उनको जाके मिलता है उतना Omega 3. तो Omega 3 के सोर्सेज वेजिटेरियन में थोड़े कम हैं, बट अगर आप Omega 3 का अगर सप्लीमेंट ना करके एक सोर्स ढूंढ रहे हो तो सबसे बेस्ट सोर्स जो होगा वो होगा फिश। फिश से अच्छा Omega 3 का कोई सोर्स नहीं हो सकता है, खासकर सैल्मन और टूना फिश, ठीक है। कॉस्टली आती है बट ये हाई फैट फिश होती हैं और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है हमारी Omega 3 के बैलेंस को बनाने के लिए, ठीक है। दूसरा क्या है इसमें, दूसरा है हमारा सीड्स का section, sunflower, chia seeds, flax seeds, ये जितने भी सीड्स आते हैं ये भी एक सेक्शन में हम ऐड कर सकते हैं Omega 3 के लिए। देसी घी को हम ऐड कर सकते हैं Omega 3 के लिए। उसके बाद अगर ये चीज़ें कुछ भी अवेलेबल नहीं हो पा रही हैं तब आप आखिरी में जाके सप्लीमेंट जरूर ले लो। और सप्लीमेंट में क्या आता है कि वही सॉफ्ट जेल आते हैं उसके, जिसमें फिश ऑयल होता है, या फिर हम ये कहें कि Omega 3 में मतलब वेजिटेरियन भी आते हैं कुछ कुछ, जिसमें कि सीड ऑयल के साथ कुछ कंपोनेंट बनाया जाता है, ठीक है। तो vegetarian, non vegetarian, omega 3 दोनों आपको मिल जाएंगे, दोनों के लिए हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। बट अगर ओमेगा मतलब जिम जा रहे हो तो Omega 3 के यूज़ और ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि जब जिम जाते हो हार्ट पे एक्स्ट्रा लोड आ ही रहा है, आपकी आपकी नर्वस पे एक्स्ट्रा लोड आ ही रहा है, आपको ब्लड फ्लो अच्छा चाहिए ही चाहिए। तो ये जितने भी काम हैं वो Omega 3 जब तुम्हारी बॉडी में बढ़िया होगा तो ये काम और अच्छे से होंगे। तो Omega 3 हमें डेली लेना है, एक सॉफ्ट जेल जो आता है वो डेली हमें कंज्यूम करना है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।